नमस्कार, आप देख रहे हैं 4 पीएम news network और मैं हूं आपके साथ प्रगति ठाकुर। झारखंड और महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के साथ ही 14 राज्यों की 48 विधानसभा सीटों और दो राज्यों की दो लोकसभा सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं। जिन दो लोकसभा सीटों पर उपचुनाव के लिए तारीखों का ऐलान हुआ है, उनमें राहुल गांधी के इस्तीफे से रिक्त हुई केरल की वायनाड लोकसभा सीट भी शामिल है। वायनाड सीट को कांग्रेस अपना गढ़ मानती है और कहीं ना कहीं वायनाड की जनता के बीच कांग्रेस की लोकप्रियता काफी है। बता दें कि वायनाड सीट से कांग्रेस ने प्रियंका गांधी को चुनाव मैदान में उतारने का ऐलान भी कर दिया है। इस सीट से उम्मीदवारी का ऐलान प्रियंका गांधी के लिए राजनीति में एंट्री की आगाज है। बता दें कि साउथ में कांग्रेस की लोकप्रियता काफी है, जिस वजह से अब राजनीतिक गलियारों में ये शोर होने लगा है कि प्रियंका गांधी के लिए साउथ कार्ड रास आता है या नहीं। आपको बता दें कि प्रियंका गांधी साउथ से चुनाव मैदान में उतरने वाली गांधी परिवार की चौथी सदस्य हैं। प्रियंका गांधी से पहले नेहरू और गांधी परिवार के तीन अन्य सदस्य भी साउथ के रास्ते संसद का सफर तय कर चुके हैं। प्रियंका गांधी की ही तरह उनकी मां सोनिया गांधी ने भी अपना पहला चुनाव साउथ की सीट से ही लड़ा था। सोनिया गांधी 1999 के लोकसभा चुनाव में कर्नाटक की बेल्लारी सीट से निर्वाचित हुई थी। हालांकि तब वो दो सीटों से चुनी गई थी। सोनिया गांधी ने कर्नाटक की बेल्लारी और यूपी की अमेठी दोनों ही सीटों से चुनाव में जीत हासिल की थी और बाद में साउथ की सीट छोड़ दी थी। बता दें कि कहीं ना कहीं साउथ ने गांधी परिवार के लिए राजनीति के इस मंच पर सेफ रोल निभाया है, या हम ये भी कह सकते हैं कि गांधी परिवार को साउथ की जनता का प्यार बखूबी मिलता रहा है। अगर हम बीते लोकसभा चुनाव की ही ओर थोड़ी सी नजर घुमा ले तो ये साफ होता नजर आता है कि साउथ की जनता गांधी परिवार को काफी पसंद करती है। दरअसल 2019 के लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी ने केरल का रुख किया था। राहुल गांधी ने यूपी की अमेठी सीट के साथ ही केरल की वायनाड सीट से चुनाव लड़ा था, लेकिन यूपी की जनता से राहुल को वो प्यार नहीं मिल पाया जिसकी उम्मीद राहुल ने की थी। बता दें कि राहुल गांधी को अमेठी में बीजेपी की स्मृति ईरानी से शिकस्त खानी पड़ी थी, लेकिन जहां यूपी की जनता ने राहुल पर भरोसा नहीं जताया, वहीं वायनाड की जनता ने राहुल पर भरोसा जताते हुए वायनाड से राहुल गांधी को जीत दिलाई और लोकसभा भेजा। वहीं अगर 2024 के आम चुनाव की बात कर ले तो कहीं ना कहीं इस बार लोकसभा चुनाव कांग्रेस पार्टी के साथ साथ राहुल गांधी के लिए भी एक टर्निंग पॉइंट बनकर आया। गौरतलब है कि 2024 के आम चुनाव में राहुल वायनाड के साथ ही यूपी की रायबरेली सीट से भी चुनाव मैदान में उतरे थे और दोनों ही सीट से राहुल गांधी ने जीत हासिल की और जनता का विश्वास जीता। और आपको बता दें कि वायनाड सीट छोड़ दी और इसके तुरंत बाद ही कांग्रेस ने यह ऐलान कर दिया कि यहां से प्रियंका गांधी पार्टी की उम्मीदवार होंगी, जिसके बाद से वायनाड सीट पर उपचुनाव की तारीख के ऐलान हो उसे लेकर लगातार इंतजार हो रहे थे, जिसके बाद कहीं ना कहीं अब ये इंतजार खत्म हो चुका है और वायनाड में उपचुनाव का बिगुल बज चुका है। लेकिन इस बिगुल के बजते ही सियासत काफी गर्मा गई है। प्रियंका गांधी के वायनाड से चुनाव लड़ने पर बीजेपी के कुछ नेता अब नाराजगी जता रहे हैं और ऐसा कह रहे हैं कि लड़की लड़ नहीं पाई इसलिए भाग गई, बूढ़ी जो हो गई है।
दरअसल आपको बता दें कि प्रियंका गांधी के वायनाड से चुनाव लड़ने की बात पर योगी सरकार में मंत्री का दर्जा प्राप्त दिनेश प्रताप सिंह ने प्रियंका के वायनाड से लड़ने को लेकर एक्स पर पोस्ट किया। दिनेश ने लिखा है कि अंततः लड़की लड़ नहीं पाई और भाग ही गई, वहां जहां लड़ना ना पड़े, बूढ़ी जो हो गई है। उन्होंने यूपी विधानसभा चुनाव के दौरान प्रियंका की तरफ से दिए गए स्लोगन पर यह तंज कसा है, जिसमें प्रियंका ने यह कहा था कि लड़की हूं लड़ सकती हूं। उनके इस पोस्ट के बाद राजनीति गर्मा गई है और लगातार बयानबाजियों का दौर भी शुरू हो गया है। उनके इस पोस्ट से कांग्रेस पार्टी की क्या प्रतिक्रिया रही है वो दिखाने से पहले आपको दिनेश प्रताप सिंह का बयान सुनाते हैं, जिसमें वो साफ तौर पर अपने पोस्ट का जिक्र करते हुए कुछ सफाई देते नजर आ रहे हैं। क्या कुछ कह रहे हैं, आइए सुनते हैं।
किसी को अपनी प्रतिक्रिया देने का अधिकार है भारत में। मैं समझता हूं कि राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी और उनके और इनसे पहले वाली पीढ़ियों के लोग सभी दिल्ली में रहे हैं, सभी दिल्ली में रहते आए हैं, लेकिन दिल्ली से कभी लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ते। प्रियंका गांधी जी वायनाड से चुनाव लड़ने जा रही हैं, राहुल गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। दिल्ली में उनकी मोहब्बत की दुकान क्यों नहीं खुल पा रही और क्यों नहीं चल पा रही है? अगर चलती होती तो खोलते जरूर। इसका मतलब उनकी दुकान दिल्ली में चल नहीं पा रही है, इसलिए नहीं खोल रहे हैं वो।
जैसा कि आपने सुना कि योगी के मंत्री इस दौरान मोहब्बत की दुकान खोलने की बात करते नजर आए हैं, लेकिन आपको बता दें कि इंदिरा गांधी से लेकर सोनिया गांधी तक गांधी परिवार की दो पीढ़ियों ने जब भी साउथ का रुख किया तब उनकी तलाश कर्नाटक पहुंचकर पूरी हुई, लेकिन नई पीढ़ी ने केरल को केंद्र बना लिया। और जहां तक बीते लोकसभा चुनाव को ही देखें तो कहीं ना कहीं वायनाड में बीजेपी अपना डंका बजा नहीं पाई और जनता ने कांग्रेस पर भरोसा जताया। इसलिए इस उपचुनाव में कहीं ना कहीं बीजेपी को ये तो साफ पता चल चुका है कि वायनाड में डंका बजने वाला नहीं है, तो बीजेपी सरकार में मंत्री इस तरह की बातें करते भी नजर आ रहे हैं। लेकिन दिनेश प्रताप सिंह के इस लहजे के बाद अब सियासी गलियारों में जो आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हुआ है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। योगी के मंत्री के बयान के बाद अब कांग्रेस के नेताओं की प्रतिक्रिया भी आने लगी है। जहां एक तरफ दिनेश प्रताप सिंह के इस बयान से युवा नेता ने नाराजगी जताते हुए मंत्री के आवास गेट पर चोर लिखकर कालिख पोत दी थी। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने भी ट्वीट कर दिनेश प्रताप सिंह पर हमला बोलने के साथ साथ बीजेपी सरकार में महिला सुरक्षा व्यवस्था ठीक नहीं होने का हवाला देते हुए बीजेपी को ही घेर दिया था। तो वहीं अब कांग्रेस पार्टी की नेत्री सुप्रिया श्रीनेत ने भी अपने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट करते हुए इस पूरे मामले पर अपनी प्रतिक्रिया जताई है और भारतीय जनता पार्टी को महिला विरोधी पार्टी करार दिया है। आप भी सुनिए क्या कुछ कह रही हैं वो।
यूपी बीजेपी में एक निहायत ही बददिमाग मंत्री है, उनका नाम है दिनेश प्रताप सिंह। उन्होंने इतनी गंदी और ओछी टिप्पणी एक महिला के लिए की और हम मेरी नेत्री प्रियंका गांधी के लिए की कि उसकी जितनी भर्त्सना करूं वो कम है। लेकिन असलियत यह है कि दिनेश प्रताप सिंह ने एक बार फिर से साबित कर दिया कि उनकी और भारतीय जनता पार्टी की कितनी महिला विरोधी, कितनी अभद्र, कितनी भद्दी, कितनी गंदी सोच है, कितनी महिला विरोधी सोच है। क्योंकि जिस भाषा का उन्होंने उपयोग किया है वो वही बोल सकता है जो वस्तुतः महिलाओं का विरोधी हो।
बता दें कि प्रियंका गांधी के खिलाफ की गई टिप्पणी कहीं न कहीं यूपी बीजेपी के मंत्री दिनेश प्रताप के साथ ही साथ पूरी भारतीय जनता पार्टी के लिए मुसीबत खड़ी करती नजर आ रही है। कार्यकर्ताओं ने इस मामले को लेकर आंदोलन छेड़ दिया है। दरअसल आपको बता दें कि एनएसयूआई के कार्यकर्ताओं ने हल्ला बोल दिया है और लगातार हमलावर होते नजर आ रहे हैं। जहां बीते दिन मंत्री के घर पर कालिख पोती गई थी, तो वहीं आज यूपी की राजधानी लखनऊ में कार्यकर्ताओं ने हजरतगंज चौराहे पर मंत्री दिनेश प्रताप सिंह के पोस्टर पर कालिख पोत कर अपना गुस्सा जाहिर किया है। कार्यकर्ताओं ने मंत्री दिनेश प्रताप सिंह के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। इन सब के बाद लेकिन ये तो साफ है कि कहीं ना कहीं बीजेपी की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। उत्तर भारत में बीजेपी मजबूत है, तो वहीं पार्टी अभी भी दक्षिण में कर्नाटक को छोड़ दे तो सियासी जमीन की तलाश में है। ऐसे में कांग्रेस के लिए साउथ सेफ जगह रहा है, जिसका फायदा भी कहीं ना कहीं कांग्रेस को मिलता रहा है। और प्रियंका गांधी का भले ही ये पहला चुनाव है, लेकिन वो लंबे समय से रायबरेली में सोनिया गांधी और अमेठी में राहुल गांधी की चुनावी तैयारियों का जिम्मा संभालती आई हैं। इसलिए प्रियंका की लोकप्रियता भी राजनीतिक गलियारों में बढ़ चुकी है। प्रियंका इस बार के चुनाव अभियान में बतौर स्टार प्रचारक कांग्रेस के प्रचार अभियान में भी फ्रंट पर नजर आई। प्रियंका गांधी ने जिस तरह से बीजेपी के हमलों को बगैर किसी कंट्रोवर्सी में आए काउंटर किया है, तो वहीं कांग्रेस के नजरिए से उम्मीद जगाने वाला इसे कहा जाता है। प्रियंका गांधी ने जिस तरह से बीजेपी के हमलों को बगैर किसी कंट्रोवर्सी में आए काउंटर किया, उसे भी कांग्रेस के नजरिए से उम्मीद जगाने वाला कहा जा रहा है। इससे कहीं ना कहीं बीजेपी की मुश्किलें भी बढ़ती जा रही हैं। इसलिए कयास ये लगाए जा रहे हैं कि कहीं ना कहीं बीजेपी लगातार वायनाड चुनाव को लेकर कांग्रेस पर हमलावर होने वाली है, जिसका कारण साफ नजर आता है कि साउथ में कांग्रेस की अच्छी पकड़ है, जहां बीजेपी अपनी पैठ जमाने और लोकप्रियता बनाने में नाकाम रही है, जिस कारण उपचुनाव के ऐलान होने के बाद से ही बीजेपी हमलावर हो गई है। फिलहाल चुनावी रणभूमि में युद्ध का दौर तो लगातार चलता ही रहता है, पार्टियां एक दूसरे पर हमलावर होती ही रहती हैं। कुछ ऐसा ही यहां भी दिखाई पड़ रहा है, जहां एक तरफ प्रियंका के पक्ष में कांग्रेस लगातार हमलावर हो रही है, तो वहीं अभी तक प्रियंका गांधी या नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी की तरफ से इसे लेकर कोई प्रतिक्रियाएं सामने नहीं आई हैं।
जो कहीं ना कहीं ये इशारा कर रही हैं कि कांग्रेस इस दाव को बीजेपी के खिलाफ तब प्रयोग करेगी जब बीजेपी हाईकमान को इसका अंदाजा भी नहीं होगा। फिलहाल इस चुनावी जुमलेबाजी से ये भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले आगामी चुनाव में महिलाओं का मुद्दा बीजेपी के लिए काफी महंगा पड़ने वाला है। इसी के साथ इस खबर में फिलहाल इतना ही। पूरे मामले पर आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर बताइए और देखते रहिए 4PM news network. नमस्कार।